नमस्कार दोस्तों मैं हो ब्रिजेश सिंग और आप देख रहे हैं लाइव उत्तर प्रदेश आगरा के दिवानी अदालत परिसर में यूपी महिला बार काउंसील अध्यक्ष दर्वेश सिंग की हत्या कर दी गई दर्वेश को वकील मनीश शर्मा द्वारा गोली मारी गई औ उसकी हालत गंभीर है अस्पताल में उसका इलाज चल रहा है आप देखिए मारी डिपोर्ट कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दरसल बुद्धवार दोपैर करीब तीन बज़े उत्तरप्रदेश बार काउंसिल की अधर्थ दर्वेश च्रिंग और अधिवक्ता मनीश शर्मा के बीच किसी बात को लेकर विवाद हो गया आगरा के ADG अजय अनन ने बताया कि विवाद इतना बढ़ा की अधिवक्ता मनीश शर्मा ने दर्वेश यादो को एक के बाद एक तीन गोलिया मारी गोली लगने से दिवानी परिसा में अफरा तफरी मच गई जानकारी के मुताबिक इसके बाद मनीश शर्मा ने खुद को भी एक गोली मार ली पुलिस ने दोनों को दिल्ली गेट इस्थित पुश्मांजली होस्पिटल में भरती कर आया फिलहाल विवात रकारान भी कुछ पता नहीं चल सका है आपको बता दें कि दो दिन पहले ही दर्वेश यादव उत्तरविदेस बार काउंसल की अध्धक्ष निर्वाचित हुई थी यूपी बार काउंसल के इतिहास में वो पहली महिला अध्धक्ष बनी थी यूपी बार काउंसल का चुना और रभीवार वो प्रयागराज में हुआ था दर्वेश श्रिंग मूल रूप से एटा की रहने वाली है 2016 में वे बार काउंसल की उपाध्धक्ष और 2017 में कारकारी अध्धक्ष रह चुकी है वे पहली बार 2012 में सदस पत पर विजाई हुई थी तब से बार काउंसल में वो सग्री सदस रही उन्होंने आगरा कॉले से विधी सनादर की डिग्री भी ली थी ऐसी ही खबरों के लिए बने रही हमारे साथ लाइव उत्तर प्रदेश लखनाओ